दुर्लभ विशेष खनिज की संभावना पर रेवतड़ा में सर्वे जारी। सायला उपखंड मुख्यालय से करीब 9 किलोमीटर दूर रेवतड़ा गांव में एक खेत में रेयर अर्थ मिनरल व मेटल होने की संभावना में जियोग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया की ओर से सर्वे किया जा रहा है। रेवतड़ा के एक खेत में पिछले छह दिन से जीएसआई की ओर से ड्रिलिंग कर जमीन के सैंपल लिए जा रहे हैं। गुरुवार तक करीब सत्तर फीट तक ड्रिलिंग की गई है। इसमें जमीन की अलग अलग परतों के सैंपल लिए जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार जीएसआई की ओर से सैटेलाइट सर्वे में इस क्षेत्र में रेयर अर्थ यानी दुर्लभ धातु या मिनरल्स होने की संभावना जताई गई है। दरअसल पृथ्वी के सबसे दुर्लभ लैंथेनम ग्रुप में शामिल मेटल और धातु की संभावना पर यह सर्वे किया जा रहा है। इसे लेकर पिछले छह दिन से यहाँ कार्य किया जा रहा है। इस क्षेत्र की पहाड़ी और भूगर्भ का सैटेलाइट सर्वे किया जा रहा है, जिसमें से पहाड़ी पर कोई विशेष धातु और मेटल होना नहीं पाया गया, जबकि यहाँ भूगर्भ में रेयर अर्थ मिनरल और मेटल की संभावना जताई गई। उसके बाद यहाँ ड्रिलिंग कर सैंपल कलेक्ट करने का कार्य शुरू किया गया। जोधपुर माइनिंग विभाग जियोलॉजिस्ट अमित दत्त ने बताया कि जालोर के रेवतड़ा में रेयर अर्थ मिनरल्स में शामिल लैंथेनाइड ग्रुप के मिनरल्स की खोज में जीएसआई का सर्वे किया जा रहा है। 1200 फीट होगी ड्रिलिंग, अभी 70 फीट हुई है। दरअसल यह लैंथेनाइड ग्रुप में मिनरल्स की संभावना पर जीएसआई की ओर से सर्वे किया जा रहा है। जिस मिनरल्स की संभावना है वो दुनिया में काफी दुर्लभ है। लैंथेनाइड ग्रुप में करीब पंद्रह प्रकार के तत्व होते हैं। इसे लेकर यहाँ करीब 1100 से 1200 फीट तक जमीन में ड्रिलिंग की जाएगी। उसके बाद यही पता चलेगा कि इस ग्रुप में कौन सा तत्व पाया जाता है। कैंसर रोधी उपचार में काम आता है लैंथेनॉइड ग्रुप। इस ग्रुप में पंद्रह तत्व शामिल होते हैं। ये ग्लास बनाने, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स के काम आते हैं। इसके अलावा वाई लेजर और संचार प्रणाली के लिए ऑप्टिकल फाइबर बनाने में सहायक है। चुंबकीय क्षेत्र में इमेजिंग के रूप में एमआरआई के लिए सबसे ज्यादा उपयोगिता रहती है। इसके अलावा इन तत्वों का उपयोग कैंसर रोधी उपचार में प्रयोग किया जाता है।
होगा ले का वो तो बिंजो।